आज है 20 सितंबर 2021 सुमबार का दिन सुमबार की गता सुनेंगे किसी नगर में एक धनी व्यापारी रहता था दूर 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 तक उसका व्यापार फैला हुआ था नगर के सभी लोग उस व्यापारी का संबान करते थे इतना सब कुछ होने के बाद बेबी व्यापारी बहु पूजह किया करता रहता और शाम के समय शिव मंदिर में जाका शिव जी के सामने गी का दीपक जलाया करता था। पुत्र प्राप्ति का वर्दान देना पड़ा। व्यापारी पहले की तरह सुमवार के दिन भगवान शिव का विदिवयत फ्रयत करता रहा। कुछ महीनों के बाद उस हरे काती सुन्दा बालक ने चनम लिया। और घर में खुशिया ही खुशिया भर गई बहुत धुमदाम से पुत्र जन्म का समारों बना गया। परन्तु व्यापारी को पुत्र जन्म के अधिखुशी नहीं क्योंकि उसे पुत्र के अल्प आयू के रहसे का पता था। अब उसने अपने बेटे को मामा के साथ पढ़ने के लिए वाराने से भीज लिया। इंकार ना कर दे। इस बद्दामी के डर से वावर के पिता से पिता ने व्यापारी के पुत्र को देखा तो उसके मस्टिक्स में एक विचार आया कि क्यों ना इस लड़के को दूला बना कर राजकुमारी के साथ विवा करा दूँ विवा के बाद इसको धहन दे कर विदा कर राजकुमारी से विवा कर दिया राजा ने बहुत सारा धन दे कर राजकुमारी को विदा किया अब शादी के बार लड़का जब राजकुमारी के साथ लोट रहा था तो वो ऐसा चिपा नहीं पाया और उसने राजकुमारी के ओड़ने पर लिख दिया कि राजकुमारी त साथ हुआ था, मैं तो वाराने से पढ़ने के लिए जा रहा हूँ, अब तुम्हें जिस नम्योग की पत्नी बनना पड़ेगा, वह एक आक से काना है, जब राजकुमार ने अपनी होड़ने पर लिखा हुआ पड़ा, तो उसे अपने काने लड़के के साथ जाने से इंकार कर दिया, राजा को जब ये बात पता लगी तो उसने राजकुमार को महल में ही रख लिया, उदर लड़का अपने मामा के साथ वाराने से पहुँच गया और गुर्कुल में पढ़ना शुरू कर दिया, सोला वश के उम्र हुई, उसकी यग्ये के समापतों ने पर भोजन करा अखुब बस्र अन्यदान दिये, रात को जब आज सोने जा रहा था तो शीव के वरदान के अनुसा उसके प्राण पखेर उड़ गये, सूर्य देपर मामा म्रत भांजे को देकर रोने पीटने लगा, और इसके साथ आसपास के लोग भी एकतरित हो गए, जब आसपास के ल मुझे इसके रोने के स्वर्ष सन नहीं हो रहे, आप इस व्यक्ति के कष्ट को अवश्य दूर करिये, भागवान शिव ने माता पारवती के साथ अद्रश रुप में समीब जाकर देखा, तो भूले नात माता पारवती से बोले, कि यह है तो उसी व्यापारी का पुत्र है जिसे मैंने 16 वर्ष के आयू का वर्दान दिया था, इसके आयू पूरी हो गई है, माता पारवती के आगरे पर भगवान शिव ने उस लड़के को जीवित होने का वर्दान दिया और कुछी पल में जीवित होकर उट मेटा, शिक्षा समाप्त करके लड़का मामा के साथ अ जरती वे नगर के राजा ने ये कायो जन दिखा, तो उसने तुरनती लड़के हो और उसके मामा को पहचान लिया, ये कि समाप्त होने पर राजा मामा और लड़के को महल में ले गया और कुछ दिन उन्हें महल में रका बहुत सा धन बस्र आधी देखर राजमारी के साथ विदा कर दिया, अब इदर भूकी पैसे रहकर व्यापारी और उसकी पत्नी बेटे की प्रैतिक्षा कर रहे थे, उन्होंने प्रैतिक्षा कर रखी थी, कि यदि उन्हें अपने बेटे की मिरत्यू का समाचार मिला, तो दोनों अपने प्रयाण त्याग देंगे, परन्तु जैसे ही उसने बेटे के जीवित वापस लोटने का समाचा सुना, तो वह बहुत ही प्रैसन हुआ, वह अपने पत्नी और मित्रों के सा नगर की द्वार पर पहुँचा, अपने बेटे की विवा का समाचा सुनकर, पुत्र वदूई राजकुमारी को उसकी खुशी का ठिका उसी रात भगवान शीव ने व्यापारी के सुप्ट में आकर कहा कि श्रीश्टी मैंने तेरे सुमार की व्रत करने और व्रत कता सुनने से प्रैसन होकर, तेरे पुत्र को लंबी आयू प्रैसन की है, पुत्र की लंबी आयू जानकर व्यापारी बहुत प्रैसन हुआ, और तो यह थी सुम्मार की व्रत कता, वीडियो पसंद आयों तो वीडियो को लाइक कीजे, चैनल को सब्सक्राइब कीजे, बहले अकर बटन लबा दीजे, तुम मिलती हूं नेक्स वीडियो में, हरेगी कृष्णा, थैंक्स फॉर वाचुं.